नमस्ते फ्रेंड, मैं Savita Agarwal cooking with Savita में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी को बारीक सूजी को किस तरह साफ कर कर स्टोर करते हैं यह बताने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं बारीक सूजी को साफ कर कर स्टोर करने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है यह देखते हैं। बारीक सूजी को साफ कर कर स्टोर करने के लिए हमें इन इन चीज़ों की आवश्यकता है। आवश्यकता अनुसार बारीक सूजी। तो चलिए देखते हैं बारीक सूजी को साफ कर कर स्टोर किस तरह करते हैं यह देखते हैं। सबसे पहले इस तरह की एक कोई भी बारीक छलनी ले लीजिए। अब लिए हुए बारीक छलनी में लिए हुए बारीक सूजी को इस तरह थोड़ा थोड़ा डालकर सभी सूजी को इस छलनी में से निकाल कर बारीक सूजी को इस तरह अच्छे से साफ कर लीजिए। तो देखिए इस तरह सभी सूजी को अच्छे से छलनी में से निकाल कर साफ कर लिया है। अगर आपने मेरे Cooking With Savita इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और पास ही में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए अब बारीक सूजी को छलनी में डालकर साफ करने के बाद इस तरह साफ किए हुए बारीक सूजी को इस तरह प्लेट में थोड़ा थोड़ा डालकर बारीक सूजी को इस तरह साफ कर लेते हैं। बारीक सूजी को छान कर साफ कर कर स्टोर करने के इस तरीके के वीडियो को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए, जिससे मेरे इस चैनल को आगे बढ़ाने में आपका सपोर्ट मिलेगा। तो देखिए इस तरह बारीक सूजी को छलनी में डालकर इस तरह अच्छे से चुक कर साफ कर लिया है। अब साफ किए हुए इस बारीक सूजी को एक एयरटाइट डिब्बे में भर कर डिब्बे का ढक्कन अच्छे से टाइट बंद कर कर एक से दो महीने के लिए स्टोर कर कर रख सकते हो। बारीक सूजी को साफ कर कर स्टोर करने के इस तरीके को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। तो मिलते हैं अगली एक और नई रेसिपी के साथ। बारीक सूजी को साफ कर कर स्टोर करने के इस तरीके के वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you.